जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले आठ से नौ दिन बॉलीवुड के लिए किसी भी लिहाज से अच्छे नहीं रहे। जिस तरह से एक के बाद एक मूवीज़ रिलीज़ हुई और फ्लॉप हुई, ये बताता है कि बॉलीवुड में कहीं ना कहीं बहुत कुछ गड़बड़ चल रहा है, जिसकी की तरफ पब्लिक की जो एक नज़रिया है उसके थ्रू मतलब ध्यान दिया नहीं जा रहा है। लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन, ये दो बड़ी बजट की मूवी थी जो कि ग्यारह अगस्त को रक्षाबंधन के मौके पर रिलीज़ हुई। लाल सिंह चड्ढा तो जिसमें कि बहुत ज़्यादा एंटिसिपेटेड मूवी थी कि इस मूवी को लेकर एक बज़ था कि भाई Aamir Khan जैसे बड़े स्टार की मूवी है, इतने टाइम के बाद आ रही है, तो ये मूवी कम से कम मतलब ढाई सौ तीन सौ करोड़ रुपए का कारोबार तो करेगी। लेकिन फिर उसके बाद जिस तरीके से इस मूवी को लेकर रिएक्शंस निकल कर आना शुरू हुए, कहा यह जा रहा था कि ये मूवी पचास करोड़ भी नहीं कमा पाएगी, लेकिन इसने पचास करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया, ये तिरपन करोड़ रुपए कमा चुकी है, लेकिन इसका लाइफ टाइम बिजनेस साठ करोड़ के ऊपर जाता हुआ अब दिखाई दे नहीं रहा है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें रक्षाबंधन की, जिसको ये सत्तर करोड़ के बजट में बनी थी, वो भी पचास करोड़ रुपए नहीं कमा पाएगी और चालीस से पैंतालीस करोड़ के बीच में ही उसके भी लाइफ टाइम कलेक्शन करने की अब बातें लग रही हैं, क्योंकि एक करोड़ रुपए का कलेक्शन जो है इनका पहुंच चुका है अब पर डे का, अब और गिरेगा ही, ऊपर तो जाएगा नहीं। तो ऐसे में ये दो मूवीज़ मतलब इनकी टक्कर हुई दरअसल दो दिन बाद रिलीज़ हुई कार्तिकेय टू से, जिसने इसको बहुत ज़्यादा डेंट दिया, इतना बड़ा डेंट दिया कि ये मूवी उसके बाद रिकवर कर ही नहीं पाई। लाल सिंह चड्ढा के जहाँ पर शोज़ दिन ब दिन कम होते गए, कमाई कम होती गई, कार्तिकेय टू के साथ ठीक उल्टा हुआ। हिंदी में डब ये मूवी दिन पर दिन बढ़ती गई, इसके शोज़ बढ़ते गए और कलेक्शन भी बढ़ता गया। अब ऐसे में ज़रा जान लेते हैं कि नौ दिनों की रिलीज़ के बाद में क्या हाल है रक्षाबंधन और लाल सिंह चड्ढा का, और क्या हाल है सात दिनों की रिलीज़ के बाद में कार्तिकेय टू का। लाल सिंह चड्ढा को रिलीज़ हुए आज नौ दिन पूरे हो चुके हैं। Aamir Khan की फिल्म ने नौ दिनों में ये साबित कर दिया है कि वो भी इस साल की एक बड़ी डिजास्टर है। लाल सिंह चड्ढा के लिए सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से बॉयकॉट ट्रेंड कर रहा है। पिछले आठ दिनों में इस फिल्म ने सिर्फ पचास करोड़ रुपए का ही कारोबार किया है। कुल मिलाकर ये कहना गलत नहीं होगा कि लाल सिंह चड्ढा को दर्शकों ने पूरे तरीके से नकार दिया है। मिले जुले रिव्यू के बाद Aamir Khan की फिल्म लाल सिंह चड्ढा दर्शकों को सिनेमाघरों तक खींचने में नाकाम रही। चार साल बाद बड़े पर्दे पर लौटे Aamir Khan को ये उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी कि लाल सिंह चड्ढा का ये हश्र होगा। मेकर्स ने भी फिल्म बिल्कुल नहीं सोचा था कि फिल्म Box Office पर औंधे मुंह इतनी बुरी तरह से गिरेगी। ये बात किसी ने भी नहीं सोची थी कि साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए की ओपनिंग करने वाली फिल्म का आगे चलकर मतलब हश्र जो है बद से बदतर हो जाएगा। लेकिन क्या कर सकते हैं, लाल सिंह चड्ढा जो कि एक हॉलीवुड की क्लासिक फिल्म फॉरेस्ट गंप का हिंदी रीमेक है, फिल्म के पहले हफ्ते का कुल कलेक्शन महज पचास करोड़ रुपए रहा। ये फिल्म Aamir Khan की ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के शुरुआती आंकड़ों को भी पार नहीं कर पाई। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ठग्स ऑफ हिंदुस्तान ने साल दो हज़ार अट्ठारह में ओपनिंग डे पर ही करीब पौने इक्यावन करोड़ रुपए की कमाई करी थी। लाल सिंह चड्ढा इसके आसपास अभी नौ दिनों के बाद पहुंच पाई है। अद्वैत चंदन के निर्देशन में बनी फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन भी लगभग पचास करोड़ रुपए के आसपास है और इतने कम कलेक्शन के साथ लाल सिंह चड्ढा Aamir Khan की अब तक की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी है। ऐसे में अगर Aamir Khan की फिल्म सिर्फ साठ करोड़ रुपए के आसपास पहुंचती है तो बॉलीवुड के लिए एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बन जाएगा।
लेकिन यहाँ पर चिंता की बात सिर्फ और सिर्फ Aamir Khan के लिए नहीं है, उससे ही बड़ी चिंता की बात है Akshay Kumar के लिए। दरअसल Akshay Kumar की फिल्म रक्षाबंधन एक नेगेटिव माहौल के बीच में रिलीज हुई। फिल्म को बॉयकॉट का सामना भी करना पड़ गया, लेकिन इसकी कहानी और Akshay Kumar की एक्टिंग को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया। भाई बहन के कॉन्सेप्ट पर बनी इस फिल्म ड्रामे को दर्शकों ने अच्छा बताया। इसके बाद भी फिल्म की कमाई ने हर किसी को हैरान कर दिया। दरअसल फिल्म को रिलीज हुए पूरे 9 दिन हो चुके हैं और फिल्म Box Office पर कमाई के मामले में फुस साबित हुई है। Aanand L Rai के निर्देशन में बनी फिल्म रक्षाबंधन का टोटल बजट 70 करोड़ रुपए है, लेकिन 9 दिनों में ये फिल्म बजट का सिर्फ आधे से भी थोड़ा ज़्यादा ही निकाल पाई है। इस फिल्म ने नौवें दिन यानी शुक्रवार को सिर्फ 1.25 करोड़ रुपए की कमाई करी, जिसके बाद रक्षाबंधन का टोटल कलेक्शन 41 करोड़ रुपए तक पहुंच गया है, जो काफ़ी कम है। इस बात में शक नहीं है कि ये कलेक्शन के साथ साथ रक्षाबंधन Akshay Kumar की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो गई है और इस साल की तीसरी फ्लॉप फिल्म बन चुकी है। अगर हम लोग इसकी कमाई की बात करें तो इस मूवी ने मतलब पिछले 3 दिनों से 2 करोड़ से ज़्यादा की कमाई नहीं करी है। आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मूवी को लेकर अब कितना घटिया बज़ हो चुका है। Aanand L Rai के निर्देशन में बनी रक्षाबंधन की कहानी एक ऐसी मिडिल क्लास भाई के इर्द गिर्द की है जो जीवन की परेशानियों के बीच अपनी बहनों की जिम्मेदारी उठा रहा है। वो किसी अच्छे घर में अपनी बहनों की शादी कराना चाहता है, हालांकि इन सब के बीच में उसकी अपनी खुद की शादी रुकी हुई है। बता दें कि इस फिल्म में Akshay Kumar के साथ Bhumi Pednekar भी अहम भूमिका में नजर आने वाली है। लेकिन, लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच में सबसे बड़ी बाजी जो मारी है वो है साल 2022 की आई कार्तिकेय 2 ने। वैसे भी साल 2022 को साउथ फिल्मों के नाम कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इस साल साउथ की लगभग हर फिल्म ने Box Office पर धमाल मचाया है और इन दिनों छोटे बजट की फिल्म कार्तिकेय 2 का क्रेज दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा है। शनिवार मतलब कि 13 अगस्त को रिलीज हुई निखिल सिद्धार्थ की इस फिल्म की कमाई लगातार बढ़ती जा रही है। खास बात यह है कि हिंदी वर्जन में भी ये फिल्म अच्छी खासी कमाई कर रही है। वहीं अब कार्तिकेय 2 का 7वें दिन का कलेक्शन भी सामने आया है, जो कि मेकर्स को खुश करने के लिए काफ़ी होने वाला है। दरअसल निखिल सिद्धार्थ की कार्तिकेय 2 धीरे धीरे हिंदी फिल्मों को पीछे छोड़कर आगे निकल गई। इस फिल्म ने 7वें दिन यानी शुक्रवार को 6 करोड़ रुपए की शानदार कमाई करी, जिसमें अकेले हिंदी वर्जन में ही 3 करोड़ रुपए का आंकड़ा है। बता दें कि कार्तिकेय 2 के शानदार प्रदर्शन को देखते हुए रिलीज के 4 दिन बाद ही इसके शोज में इजाफा कर दिया गया था। सबसे पहले इस मूवी को हिंदी वर्जन में मात्र 50 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था, लेकिन आज की डेट में यह फिल्म 1575 से भी ज़्यादा स्क्रीन पर दिखाई जा रही है, जिसका कि फ़ायदा इस फिल्म के कलेक्शन में सीधे तौर पर देखने के लिए मिल रहा है। अगर हम लोग कलेक्शन की बात करें तो इस कलेक्शन के मामले में इस मूवी ने अभी तक कुल 36 करोड़ रुपए जमा कर लिए हैं, जो कि इसके बजट से 6 करोड़ रुपए ऊपर ही। कार्तिकेय 2 30 करोड़ के बजट में बनकर तैयार हुई थी, जो कि एक मिनी बजट फिल्म है और आज बॉलीवुड की फिल्मों को पीछे छोड़ चुकी है। शुरुआती दिनों में ही कार्तिकेय 2 लाल सिंह चड्ढा के साथ रक्षाबंधन को भी टक्कर दे रही थी, लेकिन अब इस फिल्म की कमाई तेलुगु के साथ साथ हिंदी भाषा में भी लगातार बढ़ती जा रही है। अगर बात करें इसके कलेक्शन की तो आप लोग साफ देख सकते हैं इस टेबल में किस तरीके से हिंदी की कमाई लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ती गई है और इसी के साथ साथ इसका टोटल कलेक्शन भी बढ़ता गया है। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में बॉलीवुड पे जो और कुछ एक मूवीज़ रिलीज होने वाली हैं, क्या वो अपना बंटा निकाल पाएंगी या फिर उनका भी ऐसे ही बंटाधार हो जाएगा, क्योंकि इस, ये समय इस समय बॉलीवुड के लिए बहुत नेगेटिव समय है। दरअसल अगर थोड़ी बहुत भी नेगेटिव मूवी बन रही है तो कोई उसको देखने नहीं जा रहा है। आपको क्या लगता है कि आने वाले दिनों में मूवी लाइगर हिट हो पाएगी या फिर और जो कुछ मूवीज़ ब्रह्मास्त्र जैसी मूवीज़ रखी हुई हैं वो हिट हो पाएंगी?
ज़रूर इस बात का जवाब दीजिएगा, आपके जवाब का मुझे इंतजार रहेगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।